Describe the location of the point minus five by two and zero. Coordinates given है। कोऑर्डिनेट्स का बेसिक आइडिया आप सबको अच्छे तरीके से पता है कि कोई पॉइंट कौन से एक्सिस पे है, किस क्वाड्रेंट में है, सारी चीजों का आप लोगों को नॉलेज हो चुका है। और यहाँ नाइन्थ क्लास का coordinate geometry अत्यंत ही आसान है आप सबके लिए, कहीं भी इसमें डिफिकल्टीज नहीं आएगी। तो आइए कह रहे हैं कि minus five by two and zero जो है इस पॉइंट का हमें लोकेशन बताना है ना। तो ग्राफ देख रहे होंगे, हमने कार्टेशियन प्लेन आपके लिए यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है, तो ये आपका एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है, और दिस वन पार्ट भी वाई एक्सिस हो गया। इसको सिंपली एक्स वाई भी लिख सकते हैं, या एक्स डैश ओ और ये आपका ओरिजिन हो गया, या इसके आप एक्स डैश ओ एक्स लिख सकते हैं, वाई ओ यहां पर वाई डैश लिख सकते हैं, ठीक है ना, इस तरीके से आ गया। तो कह रहा है कि माइनस फाइव बाई टू, तो माइनस फाइव बाई टू क्या होगा, माइनस टू पॉइंट फाइव हो गया। तो यहां पर माइनस टू हो गया, देखिए यहां पर minus one, minus two, minus three, यानी कि बीच का पॉइंट है, ठीक है, ये माइनस टू पॉइंट फाइव हो गया यहां पर। और उसके बाद फिर क्या कह रहा है, जीरो कह रहा है। जीरो यानी कि यह पॉइंट, इस पॉइंट के बारे में, इस पॉइंट के बारे में ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यह पॉइंट जो होगा वो minus five by two and zero होगा। जीरो का मतलब कि एक्स एक्सिस पे minus five by two we have to level, और एक्स एक्सिस पे हमेशा याद रखिएगा ऑर्डिनेट जीरो होता है, और वाई एक्सिस पे हमेशा एब्सिसा जीरो होता है, यानी कि वाई एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा और एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा, यानी कि पॉइंट जो होगा that will lie on the X axis. और इस क्वेश्चन में और भी ऐड करके पूछ दिया जाए कि भाई यह पॉइंट कौन से एक्सिस के ऊपर लाई होगा, तो जहां पर ऑर्डिनेट जीरो है, यदि ऑर्डिनेट जीरो है तो एक्स एक्सिस के ऊपर लाई होगा, और जब वही अगर एब्सिसा जीरो हो जाए दैट मीन्स कि वो कहां पर होगा, वाई एक्सिस के ऊपर लाई करेगा। तो इस पॉइंट का लोकेशन हम इस तरीके से बता सकते हैं। A point lies on x axis at a distance of 5 units from the y axis. अगर एक पॉइंट है जो x axis के ऊपर लाई करता है at a distance of 5 units from the y axis, y axis से 5 यूनिट्स में, तो 1 2 3 4 यह पॉइंट आपके पास यह हो गया, राइट। अब कह रहा है कि व्हाट आर इट्स कोऑर्डिनेट्स, तो इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट होगा ऑब्वियसली 5 एक्स एक्सिस के ऊपर है, सो ऑर्डिनेट विल बी 0। तो इसका जो कोऑर्डिनेट हो गया वो क्या हो गया, फाइव कॉमा जीरो होगा, क्योंकि पॉइंट जो है वो एक्स एक्सिस के ऊपर है, जब एक्स एक्सिस के ऊपर होगा तो उसका ऑर्डिनेट जीरो होगा, ठीक है। अब व्हाट आर इट्स कोऑर्डिनेट्स हो गया, क्लियर हो गया। What will be its coordinates if it lies on y axis at a distance of negative 5 units from the x axis, मतलब कि अगर नेगेटिव फाइव यूनिट्स दैट मीन्स कि हमें इस पॉइंट के बारे में कह रहा है फ्रॉम द एक्स एक्सिस। तो अगर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट अगर हमें लिखना हो, देखिए ये पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर है इसलिए एब्सिसा जीरो होगा और वाई आपके पास माइनस फाइव होगा। ठीक है, तो इस पॉइंट का coordinate zero comma minus five हो गया, यहां पर फाइव कॉमा जीरो हो गया। अब यहां पर कह रहा है कि distance of minus five units, तो टेक्निकली ऐसे आपके पास माइनस फाइव यूनिट्स लिखा हुआ नहीं आएगा आपके पेपर में, क्योंकि डिस्टेंस कभी भी हम यहां पर नेगेटिव नहीं, मेजरमेंट को नेगेटिव नहीं कंसीडर करेंगे। ठीक है, तो यहां पर इस केस में अगर पेपर में दे रखा हो कि below x axis, that means कि आप नेगेटिव ले रहे हो। अगर left hand side of the Y axis, that means कि यू आर कंसिडरिंग, ठीक है, नेगेटिव, यहां पर आप नेगेटिव मेजरमेंट आप यहां पे ले रहे हो। अदरवाइज यहां पर कभी भी किसी क्वेश्चन में माइनस फाइव यूनिट्स यूजुअली आपको बड़ा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि डिस्टेंस है। तो जैसे अगर कहता है कि भाई वाई एक्सिस के लेफ्ट हैंड साइड में, तो आप सोच लेना कि वो नेगेटिव मेजरमेंट के बारे में कहा जा रहा है, या एक्स एक्सिस के बिलो है तो नेगेटिव हो गया, एबव कहा जाए पॉजिटिव हो जाएगा, वाई एक्सिस से अगर राइट हैंड साइड में कहा जाए दैट विल बी पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है ना, तो यहां पर इसके कोऑर्डिनेट से आ गया। अब what will be its coordinates if it lies on Y axis, ठीक है, at a distance of minus five units from the X axis. ठीक है, तो दोनों के कोऑर्डिनेट्स हमने फाइंड कर लिया। Write the coordinates of the point whose ordinate is minus five, जिसका ऑर्डिनेट माइनस फाइव है, and which lies on the Y axis, और जो वाई एक्सिस के ऊपर लाई करता और ऑर्डिनेट माइनस फाइव है भाई, तो ऑर्डिनेट माइनस फाइव और जो वाई एक्सिस के ऊपर है, दैट मीन्स कि हम इस पॉइंट की चर्चा कर रहे हैं, दिस इज द पॉइंट, है ना। कह रहा है कि ऑर्डिनेट माइनस फाइव है and lie on the Y axis. अब इसके हमें कोऑर्डिनेट बताना है, तो वाई एक्सिस के ऊपर है इसलिए एब्सिसा जीरो होगा और ऑर्डिनेट माइनस फाइव होगा, आ गया। तो यानी कि आपके पास इसका जो आंसर होगा वो जीरो और minus five, which lies on the x axis, x and y axis both. अब कह रहे हैं कि ऐसे पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमें बताना है जो एक्स और वाई एक्सिस दोनों के ऊपर, that means obviously this is the origin, और ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स आपके पास जीरो जीरो होता है, एक्स के भी आ गया और वाई के ऊपर भी आ गया। Which abscissa is minus three and which lies on the x axis, तो एब्सिसा माइनस थ्री दे रखा है और एक्स एक्सिस के ऊपर है, दैट मीन्स कि वाई एक्सिस के लेफ्ट हैंड साइड में होगा, तो हम इस पॉइंट के बारे में कह रहे हैं। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट जो होगा एक्स एक्सिस के ऊपर है तो ये माइनस थ्री, और जब एक्स एक्सिस के ऊपर होगा इसका ऑर्डिनेट जीरो होगा। तो these are the three points, ठीक है ना, ये तीनों पॉइंट्स आपके हो गए। तो बहुत बेसिक है, बस थोड़ा सा खाली ग्राफ का आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, फिर कहीं भी आपको दिक्कत नहीं आएगी।
In which quadrant will the point lie if its ordinate is 2, if its ordinate is 2, ठीक है, इसका ऑर्डिनेट 2 है, याद रखिए, ऑर्डिनेट मतलब y axis पॉजिटिव 2 है एंड एब्सिसा इज माइनस थ्री है। देखिए ऑर्डिनेट प्लस टू है, एब्सिसा माइनस थ्री है, तो ये माइनस थ्री हो गया एब्सिसा, और ऑर्डिनेट 2 है, दैट मीन्स कि इस पॉइंट की हम बात कर रहे हैं। अगर इसको हम ऐसे कर दें तो we are talking about this point. The first quadrant, तो ये ऑब्वियसली आपके पास सेकंड क्वाड्रेंट होगा, ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड है, और इस केस में यहां पर this one will be third quadrant होगा और ये फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। ये एक्स डैश ओ और एक्स है, ठीक है। इसी तरीके से आप यहां पर वाई और ओ और वाई डैश आप यहां पर बड़े आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। एरो दे दीजिएगा, आप यूजुअली ग्राफ को इस तरीके से ही आपको करना है, प्रेजेंटेशन बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है ना। तो अगर ordinate is 2 and the abscissa is minus three, तो that will be minus three and two, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा माइनस थ्री एंड टू। ऑब्वियसली देखने में आपको लग ही रहा है कि सेकंड क्वाड्रेंट में है, कोई प्रॉब्लम नहीं है बिल्कुल यहाँ पर। तो यह जो आएगा आपका सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा, ठीक है। अब करें abscissa is minus four and the ordinate is minus two, तो एब्सिसा माइनस फोर है और ऑर्डिनेट माइनस टू है, दैट मीन्स कि हम इस पॉइंट की बात कर रहे हैं। तो यहां आपको देखने में लग रहा है कि बिल्कुल थर्ड क्वाड्रेंट में है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में ये आपका आ गया थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है। आप कह रहे हैं कि ordinate is 3 and abscissa is 4, ठीक है। दूसरे वाले में एब्सिसा इज माइनस फोर था और ऑर्डिनेट माइनस टू था, और तीसरे में ordinate is 3 and abscissa is 4, यहां पे 4 आ गया और आपके पास ऑर्डिनेट जो है वो 3 है, दैट मीन्स कि हम इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, तो ये आपके पास फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाएगा। यहां पर ये 4 हो गया और ये 3 हो गया, तो दिस इज फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो ये आपके पास फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो जाएगा, ठीक है। Ordinate is 3 and the abscissa is minus two, ordinate 3 है, ऑर्डिनेट 3 है और एब्सिसा माइनस टू है, तो यानी कि हम इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, तो यह जो होगा आपका फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, ठीक है। तो यहां आपके पास फोर्थ, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट का जो साइन होगा उस केस में एब्सिसा भी पॉजिटिव और ऑर्डिनेट भी पॉजिटिव होगा। सेकेंड क्वाड्रेंट में एब्सिसा नेगेटिव है और ऑर्डिनेट पॉजिटिव है। थर्ड क्वाड्रेंट की अगर हम बात करें तो दोनों नेगेटिव है, एब्सिसा भी नेगेटिव और ऑर्डिनेट भी नेगेटिव। फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करें तो एब्सिसा पॉजिटिव है और ये आपका नेगेटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इस तरीके से अगर ग्राफ क्लियर है तो आपको क्वाड्रेंट को फाइंड करने में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। प्लॉट द पॉइंट्स, अब हमें पॉइंट्स को प्लॉट करना है, कह रहे कि फोर कॉमा जीरो, तो चलिए पहले फोर कॉमा जीरो ले लेते हैं हम लोग। तो ये फोर कॉमा जीरो का मतलब यह पॉइंट हो गया है ना, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि फोर कॉमा फोर, ठीक है, ये फोर हो गया और यहां पर आपका फोर हो गया।
ये फोर कॉमा फोर हो गया। चलिए अब जीरो कॉमा फोर, ये जीरो कॉमा फोर यानी कि ये यह पॉइंट हो गया। और उसके बाद कह रहा है कि ठीक है इन तीन पॉइंट को आपको प्लॉट करना है, तो प्लॉट कर दिया हमने, तो ए यहां पर इस तरीके से ए पॉइंट प्लॉट हो गया। अब कह रहा है कि ज्वाइन ओपी, देखिए अब पहला पॉइंट हमारे पास P था, इसको हमने नाम P दे दिया, और सेकंड पॉइंट है फोर फोर वाला पॉइंट जो है Q है, और उसके बाद A है R, और यह पॉइंट आपके पास O मिल गया। नहीं, अब हमें देखिए ये फिगर एक हमें मिल रहा है, यह फिगर हमारे पास आ गया, this is the figure we have. ठीक है, इस फिगर को अगर हम थोड़ा और भी शेड कर दें आपको क्लियर दिखे, तो यह फिगर आप सबको बहुत क्लियरली दिख रहा होगा, है ना। यह फिगर हमें दिख रहा है। तो कह रहे कि write the figure so formed. देखो ना, यहां भी चार यूनिट है, यहां भी चार यूनिट है, यहां भी चार यूनिट, यहां भी चार, तो ऑब्वियसली फिगर जो होगा वो स्क्वायर का फिगर होगा। फिगर जो बनेगा वो स्क्वायर बनेगा। क्या बनेगा? Square. Write the figure so formed and find its area. और जब इसका हम एरिया निकालेंगे तो एरिया स्क्वायर का क्या होता है, ये चार यूनिट है, यहां भी चार यूनिट है, यहां भी चार यूनिट है, यहां भी चार यूनिट है, यानी कि साइड स्क्वायर होता है, आप सबको पता है साइड स्क्वायर। तो फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन, ठीक है, स्क्वायर यूनिट्स आप लिख सकते हैं, सिक्सटीन स्क्वायर यूनिट्स जो होगा that will be the area हो गया। ठीक है, तो ऐसे अच्छा क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड एक क्वेश्चन है, तो प्लॉट करके देख लीजिए, सारे साइड से यहाँ पे फोर यूनिट्स हैं, फोर यूनिट्स से फोर स्क्वायर बनेगा और एरिया निकालेंगे हम इसे, तो क्या करेंगे सिक्सटीन स्क्वायर यूनिट हो जाएगा। प्लॉट द पॉइंट्स, अब हमारे पास यहाँ पे पॉइंट्स को प्लॉट करना है। ए का कोऑर्डिनेट्स फोर एंड थ्री है, तो ए फोर और पॉजिटिव थ्री, यानी कि फोर और पॉजिटिव, फोर और थ्री है, तो ये फोर पॉजिटिव है और थ्री है, तो दिस पॉइंट, ये पॉइंट आपका आ गया। ठीक है, और इस पॉइंट का नाम हमने ए रखा। चलिए भाई, ये पॉइंट आपके पास ए है। उसके बाद आते हैं हम बी का minus four and zero, minus four, B का जो है माइनस फोर और जीरो, यानी कि पॉइंट एक्स एक्सिस के ऊपर होगा, क्योंकि या इस केस में जो ऑर्डिनेट है वो जीरो के बराबर है और बी है माइनस फोर और ए बी हो गया, और डी जो है फोर एंड जीरो है, डी जो हो गया फोर और जीरो है, यानी कि एक्स एब्सिसा फोर है और यहां भी ऑर्डिनेट जीरो है। तो इस पॉइंट को अगर हम ऐसे मार्क करें तो ये हमारे पास इस तरीके से आ रहा है। आप क्या कह रहे हैं कि find the coordinates of C, तो ए आपके पास ए हो गया और बी का कोऑर्डिनेट्स माइनस फोर जीरो था, ए बी हो गया, और उसके बाद सी डी का कोऑर्डिनेट्स फोर एंड जीरो था, ए डी हो गया। ठीक है, ए डी हो गया, डी का फोर एंड जीरो है, डी का फोर एंड जीरो है, ए का फोर एंड थ्री है और ए का फोर एंड थ्री है और ए का फोर एंड थ्री है, बी का माइनस फोर एंड जीरो है, माइनस फोर एंड जीरो है, और डी का फोर एंड जीरो है, डी का फोर एंड जीरो है। आप कह रहे हैं कि find the coordinates of the point C. तो भाई सी अगर हम लें तो अगर हम इसको इस पॉइंट को ज्वाइन करें, यहां से ऐसे ज्वाइन करें, ठीक है, तो ये पॉइंट आपके पास सी बनेगा, ठीक है, ये पॉइंट आपके पास सच दैट कि ए बी सी डी जो है वो पैरेललोग्राम होते हैं, ए बी, ठीक है, ए बी सी डी आपका पैरेललोग्राम हो जाए। तो कह रहा है कि सी का coordinates, find the coordinates of C. अब यहां पे नेमिंग जो है ना थोड़ा अल्फाबेटिकली मिस्टेक है क्वेश्चन में। ए का हमने कोऑर्डिनेट क्या लिया, फोर एंड थ्री लिया, ए का कोऑर्डिनेट्स फोर एंड थ्री है। उसके बाद हमने लिया बी का coordinates minus four and zero है, तो ये आपका माइनस फोर एंड जीरो आ गया। उसके बाद डी जो है फोर एंड जीरो है, डी जो है फोर और जीरो है, ठीक है। अब सी का पूछ रहा है, तो इस केस में सी जो यहां पे कह रहा है पैरेललोग्राम हो, तो सी का जो कोऑर्डिनेट्स होगा यहां पर ए माइनस फोर है और ए पार्ट कितना हो गया, पॉजिटिव थ्री हो गया, यानी कि माइनस फोर एंड थ्री होगा सी का कोऑर्डिनेट्स, क्योंकि एब्सिसा माइनस फोर यूनिट्स है, ठीक है, एब्सिसा माइनस फोर, हाँ एब्सिसा माइनस फोर यूनिट्स है, ठीक है, और यहां पर three units on the Y axis है, दैट मीन्स कि दिस पॉइंट विल बी तो माइनस फोर एंड थ्री। अभी आपका फिगर जो है वो पैरेलल, लेकिन इसमें अल्फाबेटिकली जो है ना लेटर की थोड़ी सी मिस्टेक है, ए बी सी डी, जैसा अब ए डी बी सी होगा या ए सी बी डी होगा, ठीक है, बी डी ए सी होगा, ठीक है, यहां जो दे रखा हमारे पास कि ए बी सी डी, इसको हम, हमें करेक्शन करना पड़ेगा। तो यहां पे सच दैट ये होगा कि, अ, ए, ए सी बी डी, यहां पर हम करेक्शन कर लें कि such that A C B D is a parallelogram, ठीक है। Plot the points P four comma six है, पी पे फोर है और यहां पर फोर के बाद हम आ जाएंगे सीधे सीधे, अ, दिस पॉइंट विल बी, अ, यहां पे फोर है और ए आ जाओ आप सिक्स, फोर और सिक्स, दिस पॉइंट, इसका कह रहा है कोऑर्डिनेट्स फोर कॉमा सिक्स पी का। इसके बाद कह रहा है कि माइनस फोर एंड फाइव है, minus four and minus five है, तो माइनस फोर और माइनस फाइव, दैट मीन्स कि एक दो तीन चार पांच, we are talking about this point.
ये minus four and minus five हो गया। अब फोर एंड माइनस फोर है, फोर एंड माइनस फोर है, ये फोर हो गया और फिर आपके पास माइनस फोर है, ठीक है। अब यहां पे रेक्टेंगल है तो यहां पर फोर एंड सिक्स है, पॉजिटिव फोर एंड सिक्स हो गया, minus four and minus five है, minus four and minus five है, ठीक है। उसके बाद आप पी क्यू, ये आपके पास पी मिल गया। उसके बाद हमारे पास माइनस फोर माइनस फाइव एक क्यू पॉइंट है, this is Q, P Q हो गया, अब पी पी क्यू हो गया, उसके बाद आर हो गया, आर के पास फोर एंड माइनस फोर है, positive four and minus four है, ठीक है। तो ए आर हो गया, ए आर हो गया। तो कह रहे कि पी आर क्यू एस, तो यहां से तो हमने इसको ज्वाइन कर लिया, पी आर पी आर। अब देखिए यहां पर ये थोड़ा मिस्टेक है, ये पॉइंट जो है इसमें ये पॉइंट आपका ये ऐसे होना चाहिए था, देखिए तो आप, ठीक है, ये आपके पास आर होना चाहिए था इस पॉइंट पे। रेक्टेंगल पूछ रहा ना, रेक्टेंगल कह रहा है, यानी कि ये आपका जो पॉइंट होना चाहिए था फोर और माइनस फाइव, तो इसको हम करेक्शन कर लेते हैं, ठीक है। आर का जो पॉइंट है फोर और माइनस फोर ना माइनस फाइव होना चाहिए, फोर और माइनस फाइव। अब पी आर क्यू, अब यहां पर एस कर दो, ठीक है। अब यहां पे अब चलो अब आ जाइए हम, पी हमारे पास फोर एंड सिक्स था, क्यू हमारे पास माइनस फोर और माइनस फाइव है, ये बिल्कुल ठीक है, करेक्ट है, ये पॉइंट है, और आर हमारे पास फोर एंड माइनस फाइव है। अब फिगर करेक्ट हुआ। इसके बाद कह रहा है कि अब क्या इस पॉइंट का एस का, तो एस आप आगे बढ़ाते रहो, यहां से आप आ जाओ, such that it is a rectangle, a rectangle होगा, यानी कि अब जो हमने आपको इमेज बनाकर दिखाया यहां पर ए रेक्टेंगल होना चाहिए। तो पी आर क्यू एस, तो एस का जो हो गया कोऑर्डिनेट्स माइनस फोर और यहाँ पे six, minus four and six. तो इसका जो कोऑर्डिनेट्स होगा माइनस फोर और सिक्स होगा। इसका अगर हमें एरिया भी फाइंड करना हो तो इधर में देख लो छह यूनिट है और यहाँ पे कितना है, अब पांच यूनिट है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो छह चार दस ग्यारह, तो यानी कि इसके एरिया जो होगा इलेवन। और इधर भी चेक कर लो, यहाँ पे चार यूनिट है और यहाँ पे चार, तो इलेवन इंटू ए आठ हो जाएगा। इस तरीके से इसका हम एरिया भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर थोड़ा मिस्टेक था, आर को हम फोर कॉमा माइनस फाइव कर लेंगे, इसमें करेक्शन कर लीजिएगा, तो इस तरीके से हो गया। तो फिगर खुद भी आप देख लेंगे तो बड़े आराम से इसको लेवल करके और फिर आप इसका बना सकते हैं, उसका एरिया निकालना हो और बड़े आराम से उसके एरियाज को भी आप फाइंड कर सकते हैं।